नमस्कार, मैं हूँ गायत्री गुप्ता और आप देख रहे हैं SPN9NEWS। धारा 370 को लेकर जिस तरह से गृह मंत्री अमित शाह ने अपने बेबाक तेवर दिखाए हैं और जम्मू कश्मीर से आखिरकार धारा 370 का खात्मा कर दिया है, मोदी सरकार ने ऐतिहासिक कदम उठाया है, उसके बाद से अब लगातार जो है बीजेपी की हर तरफ वाहवाही हो रही है। इसी मुद्दे पर जब हम पहुंचे नई दिल्ली, नई दिल्ली के जामिया नगर में स्थित batla house में, तो वहां कांग्रेस नेता अब्बास मस्तान से हमने बात की और जब उनसे पूछा गया कि आखिर धारा 370 को लेकर उन्होंने खिलाफत काफ़ी दर्ज कराई, लेकिन जब उनसे हमने सवाल पूछा कि आखिर आप आ, की पार्टी कांग्रेस जो है वो इतना बैकफुट पर नज़र क्यों आती है, तो वो हवाला दे रहे थे सांसदों के कम होने का। लेकिन उस पर जब हमने सवाल किया कि आखिर कांग्रेस की ऐसी क्या मजबूरी है कि वो बीजेपी का सामना नहीं कर पा रही है और कांग्रेस को अभी तक अध्यक्ष क्यों नहीं मिल पाया है, तो इस मसले पर देखिए किस तरह से priyanka gandhi और राहुल गांधी के बारे में बयान देते हुए उन्होंने कांग्रेसी नेताओं पर किस तरह विवादास्पद टिप्पणी कर दी है, सुनिए जरा।
हिंदू बहनों को भी खतरा है इस, इस मतलब इस विनाशकारी सरकार से। बीजेपी
खतरा है औरतों को। देखो, बीजेपी इस विना, इस दंगाई भाजपा सरकार से पूरी औरत जाति को खतरा है। कौन सी औरत महफूज है बताइए? उन्नाव की बेटी के साथ क्या किया, उसके साथ उससे पहले ट्विंकल के साथ क्या हुआ, और ये लोग केस उठाने नहीं देते। इन्होंने संविधान को टोटली नकार दिया। इन्होंने आज डेमोक्रेसी के मतलब खत्म कर दिए, इन्होंने आज आइन के मतलब खत्म कर दिए। जो आर्टिकल जब संविधान बना था, बाबा साहब अंबेडकर ने संविधान बनाया था, कुछ ये हमारा जो हिंदुस्तान है गुलदस्ता है, इसमें विशेष, इसमें मुख्तलिफ जातियों के लोग रहते हैं, मुख्तलिफ धर्मों के लोग रहते हैं, मुख्तलिफ कल्चर के लोग रहते हैं, सबके अपने अपने मान्यता है, सबके अपने अपने कानून है। आप क्यों किसी को जीने नहीं दे रहे हो?
आप अपना मामला इसे कैसे कह सकती हैं? अगर आप कह रही हैं अपने मामले हैं, तो आप जैसे कह रही हैं, तो ये क्या इस देश का अपना संविधान नहीं है? इस देश की एक कोर्ट भी है जहाँ पे सब लोग जाके न्याय के लिए गुहार लगाते हैं, तो फिर यहाँ पर संविधान सबसे आगे आएगा या फिर अपना मसला आगे आएगा?
मैडम, संविधान आगे आएगा।
कोर्ट की बात करेंगे, उन्नाव की जो लड़की थी उसने एक लेटर लिखा था, वो मजिस्ट्रेट के पास आज तक लेटर ही नहीं पहुंचा। जब उनके घर में कितने लोग मर गए, वो अब मौत और जिंदगी के बीच में झूल रही है, एक तरह से मर ही गई है, वो अब पहुंचा है लेटर।
खत का मसला देखिए मैम अलग है, खत का मसला अलग है, लेकिन यहाँ पे आपने कहा कि अपना मसला, अपना मसला क्या होता है जब संविधान देश का एक है और इंसानियत एक है।
मैडम, कानून हर समुदाय के लिए अलग अलग बचे बने हुए हैं। कानून में थोड़ी
अलग अलग कानून कैसे हो सकता है? अगर आपका, अगर आपके यहाँ पे अगर ट्रैफिक वायलेंस किया जाता है या किसी और का ट्रैफिक वायलेंस किया जाता है तो कानून तो सबके लिए एक है, कैसे कह सकते हैं अलग है?
अच्छा, एक बात बताइए, क्यों अलग नहीं है? जब हमारी बहनों के पास पूरे देश की महिलाओं की हालत खराब है, ये लोग क्यों नहीं महिलाओं के लिए आरक्षण पास करते, क्यों नहीं बिल पास करते, क्यों नहीं महिलाओं को नौकरी?
तो कांग्रेस भी जिम्मेदार है।
इसमें तो कांग्रेस भी जिम्मेदार है।
जब कांग्रेस ने मुस्लिम महिलाओं के लिए कई बार बिल पास करने के लिए जब चलाया था संसद में, बहुत हंगामा हुआ, संसद को, राज्यसभा को स्थगित करना पड़ा। यही विपक्ष में थे उस टाइम पे और ये चीख चीख करके इन्होंने बिल पास नहीं होने दिया था।
कांग्रेस की चेयरपर्सन सोनिया गांधी रही हैं तो फिर सोनिया गांधी ने क्यों नहीं बिल पास करवा दिया? वो भी तो मेजोरिटी में रही है सरकार उनकी।
असल में उस कानून को हमने कभी पढ़ा नहीं है, उसमें क्या पास करना चाहते थे, लेकिन इतना है कि मुस्लिम महिलाएँ इतनी प्रताड़ित तो नहीं थी जितना इस कानून, इस सरकार के अंदर है, और मुस्लिम महिलाओं को बर्बाद करने बिल्कुल बिल्कुल, अभी मैं आपको क्या दिखाऊं, मेरे पास एक फ़ोटो है, किसी यूसुफ भाई करके हैं, उन्होंने वो लेखक हैं, उन्होंने कार्टूनिस्ट हैं, उन्होंने कार्टून छापा है, तो एक महिला।
तो आपके हिसाब से मुस्लिम महिलाओं को प्रताड़ित किया जाए, तीन तलाक बिल पास कर। तो सुना आपने किस तरह से कांग्रेस नेता अब्बास मस्तान ने अपनी बात रखी है और साफ साफ उनका ये कहना है कि कांग्रेस के अंदर ही कुछ ऐसे दलाल नेता हैं जो कि दल बदलू की राजनीति कर कर कांग्रेस को दीमक की तरह अंदर ही अंदर खा रहे हैं। लेकिन जब उनसे हमने ये पूछा नेताओं के नाम बताइए तो आपने देखा होगा किस तरह से मुकरते हुए नजर आए, फिर अनुच्छेद पैंतीस ए को लेकर बात करना उन्होंने शुरू कर दिया। लेकिन सवाल तो उठता है कि आखिर कांग्रेस को कौन खा रहा है दीमक की तरह। कांग्रेस अध्यक्ष पर अभी भी कोई फाइनल फैसला नहीं हो पाया है। तो वहीं जिस तरह से आज लोकसभा में अमित शाह ने धारा 370 को लेकर बात रखी और वहां पर अधीर रंजन चौधरी जो हमेशा ही एक विपक्ष के नेता प्रतिपक्ष के तौर पर जो है भूमिका निभाते हुए नजर आते थे, लेकिन आज इसकी कमान जम्मू कश्मीर को लेकर कांग्रेस आला कमान ने मनीष तिवारी को सौंप दी। उस मनीष तिवारी और शशि थरूर को सौंप दी। उससे साफ साबित होता है कहीं ना कहीं कांग्रेस के अंदर खेमे में भूचाल सा आ गया है। हालांकि राज्यसभा में गुलाम नबी आजाद ने जो है काफी खिलाफत की थी अमित शाह की, लेकिन उस वक्त अमित शाह को बोलने भी नहीं दिया गया और बाकी सांसदों ने बोलने तक नहीं दिया। लेकिन अमित शाह सोच के गए थे कि उन्हें ये इस मसले पर बोलना है तो बोलना है, क्योंकि जब वो सदन में प्रवेश कर रहे थे तो पत्रकारों ने उनसे पूछा कि आज क्या होने वाला है जम्मू कश्मीर पर, तो सिर्फ और सिर्फ अमित शाह के चेहरे पर एक हल्की सी मुस्कान आई। उसके बाद पता चल गया था कि जरूर आज कोई ना कोई विस्फोटक फैसला होने वाला है और मोदी सरकार ने ऐतिहासिक फैसला लेते हुए धारा 370 को जम-, जम्मू कश्मीर से खत्म कर दिया। हालांकि जो संविधान विशेषज्ञ हैं उनका ये कहना है साफ साफ कि अभी वहां पर धारा, धारा 370 का खंड एक जो है वो खाली लागू रहेगा, बाकी खंडों को वहां से समाप्त कर दिया गया है। इसके बाद पूरे देश में कहीं ना कहीं खुशी की लहर है, क्योंकि लगातार धारा 370 को लेकर बीजेपी आवाज बुलंद करती रही है, अनुच्छेद पैंतीस को लेकर आवाज बुलंद करती रही है। अगर आप बीजेपी के घोषणा पत्र में जाएंगे, 2014 की बात की जाए, 2019 की बात की जाए, घोषणा पत्र हूबहू वही सेम था 2014 की तरह। तो लाख सवाल बीजेपी पर भी उठे थे कि 2014 में जब प्रचंड बहुमत से सरकार बनी थी तब बीजेपी ने क्यों नहीं धारा 370 को लेकर सवाल, अ, क्यों नहीं, अ, धारा 370 को लेकर जो है फैसला लिया। लेकिन अब जैसे ही सरकार सत्ता में आई और महीने जुमे जुमे से 3 महीने हुए सरकार बने हुए और सरकार ने लगातार कई जबरदस्त बिल पास करा लिए, जिसमें से मोटर व्हीकल से लेकर 3 तलाक बिल, यूएपीए बिल और उसके अलावा अब धारा 370 को लेकर जिस तरह से अमित शाह ने फैसला लिया, अब उसकी चौतरफा जो है कहीं ना कहीं तारीफ हो रही है, मोदी सरकार के ऐतिहासिक कदम की तारीफ हो रही है। और इसकी सुगबुगाहट उसी वक्त लग गई थी जब जम्मू कश्मीर में दस हज़ार सैनिकों की तैनाती की गई थी। उसके बाद महबूबा मुफ्ती ने बयान दिया था कि जो भी हमसे टकराएगा, पैंतीस से टकराएगा, वो जलकर खाक हो जाएगा। इसी मद्देनज़र अमित शाह अमित शाह या मोदी सरकार की कदम बताएं तो उमर अब्दुल्ला से लेकर सज्जाद गनी लोन और महबूबा मुफ्ती को नज़रबंद कर दिया गया और उसके बाद ये फैसला लिया गया, यानी कि अब कुल मिला के जम्मू कश्मीर में अब कुछ भी लागू नहीं होगा, जम्मू कश्मीर में भी वही होगा जो देश के बाकी हिस्सों में होता है। और जाहिर सी बात है अब जम्मू कश्मीर पहले भी था हमारा, लेकिन अब और हमारा है। हालांकि पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान काफ़ी ज़्यादा जो है अब उसको उसको ज़्यादा उसको ज़्यादा मतलब कि उसको कुछ ज़्यादा ही आपत्ति हो रही है, लेकिन क्योंकि पीओके अब जाहिर सी बात है कि नेक्स्ट कदम अमित शाह का ये हो सकता है कि अब वहाँ पर आतंकवादियों का सूपड़ा साफ करने के लिए और क्या कारगर कदम उठाया जाए, इससे पाकिस्तान बौखला गया है। और पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर को लेकर भी अमित शाह के पास बहुत ढेर सारी नीतियां हैं, क्योंकि जिस तरह से उन्होंने इंटेलिजेंस ब्यूरो को स्ट्रांग बनाया है, उसके बाद से अब कहा जा रहा है कि शायद गृह मंत्रालय का जिम्मा जो अमित शाह को दिया गया मोदी सरकार की तरफ से, पीएम मोदी की तरफ से, वो बहुत सोची समझी एक रणनीति का हिस्सा था। और इसी वजह से अमित शाह जैसे ही गृह मंत्री बने, उन्होंने जिस तरह के बिल पास कराए हैं उसको लेकर उनकी तारीफ भी हो रही है। हालांकि ये विरोधी उनके इस उन कुछ बिलों का विरोध भी कर रहे हैं, लेकिन कुल मिलाकर अमित शाह के इस कारगर कदम की अब वो जो है बीजेपी भी ताल ठोक रही है, मोदी सरकार की तारीफ हो रही है। धारा 370 को लेकर लगातार सोशल मीडिया से लेकर हर जगह जो है वाहवाही का दौर चल रहा है। तो ऐसे में फिलहाल अब देखते हैं कि आखिर क्या होता है धारा तीन सौ सत्तर तीन सौ सत्तर को लेकर और क्या कदम उठाए जाते हैं, और ये भी देखना होगा अभी और क्या क्या परिवर्तन जम्मू कश्मीर को लेकर किए जाते हैं। नमस्कार।